सरपंच जी के रिपोर्ट काडં कार्यक्रम में आज झाबुआ लाइव की टीम झाबुआ जिले के राणापुर ब्लॉक के जुनागाँव पंचायत के बाहर है। आप देखिए, पहले ये पंचायत भवन है और यहीं पर गांव के कुछ लोग जुटे हुए हैं। यहाँ हम इनसे जानेंगे कि बीते पाँच सालों में सरपंच ने कैसा काम किया है, क्या वो संतुष्ट हैं, गांव में क्या समस्याएं हैं, इन सब मुद्दों पे हम इनकी राय जानेंगे। शुरुआत करते हैं, क्या शुभ नाम है आपका?
राकेश सिंगाड़।
तो राकेश भाई, पाँच साल में कैसा रहा आपके सरपंच का काम?
देखो भाई साहब, हमारे यहाँ तो बिल्कुल अच्छा नहीं रहा। भयंकर समस्या पानी की, लाइट की और रोड की, ये कई समस्या है। जैसे ये रोड है, इस रोड के पैसे निकाल लिए इन लोगों ने पूरे, रोड ढाई साल हो गए आज तक बाकी पड़ा। खेल मैदान है, उसके पैसे निकाल लिए, वो बाकी पड़ा। शमशान घाट है, उनके पैसे निकाल लिए। सीसी रोड के पैसे निकाल लिए। और ये तालाब है, एक, एक साल हो गया तालाब का, वो भी उनके पैसे निकाल लिए, पर तालाब नहीं बनाया। सबसे ज़्यादा समस्या तो पानी की और रोड की ज़्यादा समस्या है।
अच्छा, अक्सर क्या होता है कि सरपंच से ज़्यादा सचिव लोग चलाते हैं, आपके यहाँ क्या स्थिति है?
हाँ, हमारे यहाँ भी यही है। सरपंच का तो कुछ भी नहीं है, वो सचिव और रोजगार सहायक यही चला रहे पूरी पंचायत को, उनके हिसाब से काम करते हैं वो। अब ये मोहल्ले जहाँ जहाँ करना था उन लोगों ने कर दिया, और जो सीसी रोड वो बाकी छोड़ दिया, जहाँ जहाँ नहीं करना था उनकी मर्जी से करते।
हम्म, आपका क्या नाम है?
दिनेश पालिया।
तो आप कितना संतुष्ट हैं?
फिफ्टी परसेंट संतुष्ट हैं सर। वैसे रोड का काम बाकी है, लाइट का काम भी बहुत बाकी है। दो चार बार इन आवेदन देते हो गए, लाइट भी अभी दो चार मोहल्ले में बाकी, बिल्कुल लाइट ही नहीं है वहाँ पर। और
नहीं, लेकिन लाइट तो एमपीबी का काम है, सरपंच का क्या रोल है इसमें?
हाँ, सरपंच जी का रोल नहीं है, पर आवेदन इनको देना तो चाहिए कि सर आवेदन हमारे गांव में ये ये समस्या है और इस समस्या को आगे जाके भी सोल्यूशन करवाने का काम इनके हाथ में है।
अच्छा, वो लोग काम पहल नहीं करते हैं।
नहीं करते।
आपका क्या नाम है?
देवचंद परमार।
परमार साहब, आपकी क्या शिकायत है कि क्या है आपकी समस्या?
नहीं, शिकायत है सर।
क्या बताओ, क्या है?
हाँ, मैं मेरा जो पहले ये सरपंच था ने, तो ये आंगना की ज़रूर आरसीसी करना है, तो वो अभी तक नहीं करा, सीसी जमा नहीं हुई कह रहा।
हम्म
और फिर दूसरी बार लाइट तो हमारे हमारे फलिया में लाइट तो दस साल पंद्रह साल हो गया लाइट भी नहीं है।
हम्म
और फिर मेरा हरिजन है, हरिजन के दूसरी बार हड़पंप जाते हो मेरे नाम से आते हो, दूसरी जगह जाते हो, हड़पंप भी नहीं है और लाइट भी नहीं है।
हम्म
और ये मेरा बाथरूम बनाए थे, वो बाथरूम की राशि आपको डल गई है ये तो क्या बोले कि राशि डल गई है, तुम अभी तैयार कर दो।
हम्म
मैंने बाथरूम घर से तैयार कर दिया, तो भी वो बोले एम के तुम्हारा नेम में तुम्हारा नाम नहीं आया सूची में, आप तुम्हारा नहीं होगा काम एम के।
हम्म। दादा, आपको पेंशन मिलती है कि नहीं?
નહીં મળે.
तो आपकी उम्र तो साठ से ज़्यादा है,
નહીં મળે મને.
पेंशन नहीं मिलती।
નહીં મળે.
और क्या समस्या है?
મારે કૂવાના ત્રણ સાલ થઈ ગયા તે સિત્તેર હજાર રૂપિયા મળ્યા બીજા બાકી નહીં મળ્યા.
क्या बोलते हैं सरपंच सचिव?
કે મળી જાય મળી જાય તો કંઈ મળે નહીં.
तो कहीं अर्जी दी कलेक्टर वगैरह को?
कहीं कहीं पर।
બાકી છે નથી દેતી.
अच्छा। क्या नाम दादा आपका?
रतन नाम सर।
तो कैसा काम कर रहा है सरपंच?
सरपंच साहब जैसे काम तो अब उसको लगातार बारह चुनाव हो गया और हमारा तो ये सब लाइट की सुविधा नहीं है और मकान की सुविधा नहीं है सर।
हम्म। हम्म हम्म।
हाँ।
तो आपको मकान नहीं मिला प्रधानमंत्री का?
नहीं मिला नहीं नहीं मिला नहीं मिला।
क्या बोलते हैं सरपंच सचिव?
मिल जाए मिल जाए ये बताते हैं सर पर मिला नहीं मिला नहीं।
मिला नहीं है। आपकी क्या समस्या है?
हमारे पानी की समस्या ज़्यादा है।
हम्म।
कुआँ नहीं मिल रहा है और हैंडपंप वो खुदवाना के रहे लिखाते वो भी दूसरी जगह से जाते हमारे यहाँ नहीं आते नहीं मिलते।
आपको नहीं मिलता है। तो आपने बात की सरपंच से?
और हाँ दो तीन बार बात की थी अपन और मकान हमारा ऐसा है नहीं मिल करम सिंह।
नहीं मिला आपको। क्या नाम है? बताओ आप क्या क्या हो? आप युवा हो आप आगे आओ। आपको कैसा लगा पाँच साल सरपंच जी का?
पाँच साल सरपंच जी का कोई काम नहीं हुआ है सही ढंग से। जो हमारे गंजी फलिया है उसमें हैंडपम्प की ज़रूरत है। जब से सरपंच बना आज तक हैंडपम्प नहीं मिला। उनको पानी की बहुत दिक्कत अभी नाली में वो खड्डा खोद के वहाँ से पानी भर रहे वो।
हम्म।
आज तक उनको नहीं मिला। रोज़ाना वो ग्राम सभा में हैंडपम्प लिखवाते पर कोई उसकी सुनवाई नहीं है।
हम्म।
और गाँव में हमारे स्कूल में एक रूम की ज़रूरत है वहाँ।
हम्म।
बच्चे ज़्यादा है तो रूम की ज़रूरत है वो भी नहीं करे। ग्राम सभा में हमने लिखवाया था। और एक पुलिया की ज़रूरत है उसमें आंगनवाड़ी में और स्कूल में बच्चे जाने के लिए उसमें दिक्कत आती है एक पुलिया की ज़रूरत है वो भी नहीं हुआ। हमने ग्राम सभा में भी बोला पर कोई सुनवाई नहीं हो रही।
क्या नाम है आपका?
कैलाश सिंगाड़।
आप बताओ आपको कैसा क्या शिकायत है?
मैंने कुएँ पे काम करा था।
हम्म।
अभी तक उसकी राशि वो डाल नहीं रहे थे और धमका रहा लगता है कि क्या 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 राशि कैसी है? कम धंधा तुम करते नहीं राशि कैसी है क्या?
हम्म।
और ये भूरा मंत्री ऐसे बता रहे हैं कि क्या राशि है तेरी कहते हैं धंधा नहीं करा कहाँ से राशि दूँगा?
हम्म।
तो मैंने फिर कलेक्टर के पास करा।
हम्म।
तो उन्हें कोई कि भाई हो जाएगा ऐसे बताया बाकी आज तक कुछ हो नहीं रहा है।
कितना टाइम हो गया?
एक डेढ़ महीना हो गया।
अच्छा दादा आप बताओ।
हाँ नहीं मिल रही टेंशन।
नहीं मिल रही है। आपको पेंशन मिलती है?
हाँ મળે મળે।
कित, कितनी मिलती है?
કના હજાર દોઢ હજાર રૂપિયા મળે કેટલી મળે?
हम्म दादा आप भी आओ। ये बुज़ुर्गों से पूछते हैं आपको पेंशन मिलती है?
નહીં મળે નહીં મળે.
तो, तो अर्जी नहीं करी आपने?
મેં નહીં કરી.
तो सरपंच सचिव से बात हुई?
નહીં નહીં કરી મેં વાત.
नहीं देते तो आपको करना थी।
હમ
आप आओ आप आओ।
કઈ
आपकी भी साठ से ज़्यादा की उम्र है, मिलती है पेंशन?
મળે મળે મળે.
मिलती है। क्या नाम है?
ટુડા.
आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी सर, मैं ये कहना चाहता हूँ हमारे गांव ग्राम देवल फलिया में आज तक सीसी रोड हुआ, उसमें मजदूरी लोगों को नहीं मिली और तालाब की छः सात साल हो गए, आज तक वो मजदूरी भी नहीं मिली।
हम्म।
बहुत सारे हमारे यहाँ लोगों ने मजदूरी के लिए एक भी रुपया नहीं मिला उनको। और सचिव सरपंच को बोलने जाते तो बोले आपको जो करना है वो कर लो, तो नहीं मिलती। हमने एंट्री करवाई सब कुछ, तो आज तक हमको मजदूरी नहीं मिली। मेरे घर से भी है, हाँ सदस्य, किसी को नहीं मिली।
अच्छा। और कोई कुछ बोलना चाहता है? आइए आइए, इस तरफ आओ, इस तरफ आओ। क्या?
और साल ने मोरी बनावी वो संडास बाथरूम वो भी पैसा नहीं मिल रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
गए साल हूँ दो साल થઈ ગયા और हाँ बात हुई नहीं इसको बोलिया था तो तो हमें बनावी ना मोरी तो भी पैसा नहीं मिला।
तो ब- बात हुई थी आपकी? हम्म।
खाता में નાખ્યા કે તો કે હોલ્ડ બતાડે કે એમ કે।
हम्म। शिकायत की कहीं आपने?
हाँ मंत्री सरपंच को किया वो दल तो के તમારા खाता में નાખ દીધા કે।
क्या बोले हो?
और पोर साल हुई काम કર્યું आरसीसी खाली आंगणा नहीं કર્યા और શેરી કરી ને तो ये भी पैसा नहीं मिला હજુ તક।
समस्याएं लोग अपनी अपनी बता रहे हैं। आप क्या नाम है आपका?
કુવાના પૈસા હમણ નહીં મળે મળ્યા.
बताओ मड़िया भाई, क्या समस्या है?
કુવાના પૈસા નહીં મળ્યા હમણ જો.
कितना टाइम हो गया है आपका?
આ બાર મહિના થઈ ગયા આજકાલની વાત.
બાર મહિના થઈ ગયા.
तो सरपंच सचिव से बात की
સરપંચને તો વાત અમુક ફોન કરીએ ને બધું કરીએ.
तो क्या बोलते हैं वो?
મળી જાય મળી જાય એમ કે.
हम्म, कहीं शिकायत की ऊपर?
ઉપર શિકાયત નહીં કરી ભાઈ.
और कोई बोलना चाहता है? आप कुछ बोलना चाहो?
અમારે શેરી હતી ને થાય રહી છે સાહેબ.
हम्म?
સરકારની એવું અમને ભાઈઓ કેમ સરકી અમારે?
हम्म।
રસ્તો નથી, રોડ નથી અમારી બાજુ.
कौन से फलिया के हो आप?
કોદર ફલિયા.
કોદરી ફળિયા.
और कोई बोलेगा?
માર મકાન નથી, મકાન કોઈ.
बताओ बताओ,
હા, મકાન નહીં મળે કોઈ.
મકાન તમારા નહીં મળે શું કરીએ?
હા, હાલ હું હાલ હું કે પણ હજુ મળ્યા નહીં.
क्या नाम है आपका?
દલા હે.
इस गांव में जो समस्याएं निकल के सामने आ रही हैं उसमें अधूरे निर्माण भी हैं, उसकी राशि निकाल देने की भी शिकायतें हैं, आरोप लगाए जा रहे हैं। पीएम आवास का लाभ यहाँ पे बहुत सारे लोगों को मिलना अभी बाकी है, सिर्फ 20 लोगों को मिला है ऐसा बताया जा रहा है, जबकि काफ़ी संख्या में लोग ऐसे मौजूद हैं जिनको लाभ मिलना है। पीएम मोदी दो, 2022 में यानी कि अगले 3 साल के भीतर सभी को आवास दे, देने का सपना दिखा रहे हैं, वादा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर तस्वीर उल्टी है। शिकायतों के बावजूद भी लोगों का निराकरण होता दिखाई नहीं दे रहा है। इनके आरोपों पे हम सरपंच सचिव का पक्ष लेने का भी प्रयास करेंगे, अगर वो देंगे तो आपके साथ, आपके सामने उनका पक्ष भी आएगा। लेकिन ये जो गवर्नेंस है जो ज़मीन पे होना चाहिए, पंचायत स्तर पर जब हम जा रहे हैं तो गवर्नेंस दिखाई नहीं देता। तो आज के सफ़र में इतना ही, फिर किसी नई पंचायत में जाएंगे और जानेंगे सरपंच का रिपोर्ट काडे। आज का रिपोर्ट काडे जूना गांव से था। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप भी अगर अपनी पंचायत में हमें बुलाना चाहते हैं, कमेंट्स में आप लिखिए, बताइए और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें।